जो गुजरात में आप लोगों की जीत हुई है, कमल खिलाया जनता ने, कमल को पसंद किया, सातवीं बार वहाँ जो जीत मिली है, तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमारे गुजरात में जो जीत हुई है वो बहुत ज़्यादा अच्छी जीत हुई है और सातवीं बार लगातार जीत हुई है। तो इसका मतलब ये है कि गुजरात की जनता भारतीय जनता पार्टी में और मोदी जी में विश्वास रखती है। और कांग्रेस के और आम आदमी पार्टी के लोग जिस तरह की चर्चा करते थे कि सब परेशान हैं, दुनिया भर के झूठ बोला करते थे, उस झूठ को भी जनता ने बता दिया कि वो झूठ बोलते हैं। और भारतीय जनता पार्टी का काम करने का तरीका, भारतीय जनता पार्टी की नीतियाँ, भारतीय जनता पार्टी का जो काम करने के तरीके हैं, उनको जनता ने पसंद किया, जब भी सातवीं बार जिताया है। पिछले बार से भी ज़्यादा सीटें इस बार गुजरात के भी भारतीय जनता पार्टी की आई हैं, एक सौ छप्पन। और मैं ये समझती हूँ कि मोदी जी का जो पूरे विश्व में नेता हो रहे हैं और अपना उनका जो गृह क्षेत्र है वहाँ पर भी वो उतने ही मजबूत और उतने ही परिपक्व नज़र नेता आते हैं।
साथ ही बात करें कि जो भारतीय जनता पार्टी जन आक्रोश यात्रा जो निकाल रही है उसका आ, क्या महत्व है और उसमें जनता के बीच जब आप जा रहे हैं तो क्या-क्या समस्याएं और साथ ही क्या प्रभाव है?
देखिए, जन आक्रोशित यात्रा जो है पूरे राजस्थान में हर विधानसभा वार निकाली जा रही है। हम हर गांव-गांव पंचायत हेडक्वार्टर्स पे जा रहे हैं और ये भी देख रहे हैं कि चार साल में जनता के लिए कांग्रेस की सरकार ने क्या काम किया है, क्या जनता परेशान है, क्योंकि जनता की बातें तो शुरू से ही आ रही हैं कि हम परेशान हैं, हमारे काम नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनको भी नज़दीकी से देखना और समझना इसकी भी ज़रूरत थी। हर आदमी जो है अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ पाता है, वो अपने गांव में रह के परेशान रहता है, तो उस तक पहुंचना, उसकी आवाज़ को सरकार तक पहुंचाना, ये भी हमारी ड्यूटी है, कर्तव्य है। तो हम लोग वहाँ जा रहे हैं। मैं समझती हूँ कि गांव में मैं जब विधायक थी अभी चार साल पहले, तो मैंने सारे विधानसभा के हर गांव में सीमेंट की सड़कें अच्छी पक्की बनाई थी, नालियाँ बनाई थी। लेकिन अब मैंने जाके वहाँ देखा है तो सारी चंबल के नाम पे उन्होंने सारी सड़कों को खोद दिया और हर गांव में कीचड़ ही कीचड़ है, जिससे महिलाएं जो हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, पुरुष बच्चे बहुत परेशान हैं कि कैसे जाएं कैसे आएं, जाना बहुत मुश्किल है। बरसात हो जाती है जब तो और ज़्यादा दिक्कतें हो जाती हैं। लेकिन सारी सड़कें टूटी हुई हैं, पीने का पानी जो चंबल योजना हम लेके आए वो भी गांव में पहुंचनी थी, हर घर घर तक पहुंचनी थी, वो भी पीने का पानी जो है वो नहीं पहुंच पाया, लोग पीने के पानी को भी तरस रहे हैं। और स्कूलों की बात करें तो स्कूल में टीचर्स नहीं हैं, अस्पतालों में डॉक्टर्स नहीं हैं, तो सब जनता बहुत ज़्यादा परेशान है। और सबसे ज़्यादा परेशानी जो जनता की है, मैं समझती हूँ नगर विधानसभा क्षेत्र में, वो है भ्रष्टाचार की। थाने में, तहसील में, बिजली विभाग में, पानी विभाग में, सड़क विभाग में, जहाँ भी कोई जनता का काम पड़ता है वहाँ जनता को बिना पैसे दिए कोई काम नहीं होता। और अब ये भी कह रहे हैं कि साहब पहले जो चवन्नी में काम होता था वो अब जो है दस रुपये में हो रहा है। मतलब इतने ज़्यादा परेशान हैं लोग और भ्रष्टाचार से परेशान है, ये जो तुष्टिकरण की नीति है उससे परेशान है। मैंने पहले भी, अभी आपसे पहले एक इंटरव्यू लेके गए थे, मैंने उनको भी बताया था कि एक गांव है खेस्ती, उसके अंदर मेव समाज के लोग भी रहते हैं और सैनी समाज और जाटव समाज के लोग भी रहते हैं। तो मेव समाज के लोगों के यहाँ तो पीने का पानी चंबल का आ रहा है, लेकिन सैनी समाज और जाटव समाज के लोग हैं जिनको पीने का पानी उधर चंबल का नहीं आ रहा है। तो मैंने इसके लिए जो एएन लगे हुए थे उनसे भी फ़ोन किया, चंबल के जो एक्शन थे उनको भी फ़ोन किया, लेकिन फ़ोन कर करा के फिर वो लेना देना कुछ नहीं रहा। मैंने कलेक्टर साहब तक भी बात कही कि भाई जब पीने का पानी गांव में आ गया है तो हर व्यक्ति जो गरीब हो उसको भी पीने का पानी मिलना चाहिए, लेकिन वो कहने सुनने की बात रह गई, वहाँ तक पानी नहीं जा पाया। मैं तो ये कहना चाहिए तुष्टिकरण की नीति भी जो चल रही है उसकी वजह से भी हमारे क्षेत्र की जनता अपने आप को ठगा सा महसूस करती है, दुखी रहती है।
अच्छा, तो क्या फ़ायदा है इससे भाजपा को होने वाला है?
देखिए, जन आक्रोशित यात्रा हम जा रहे हैं, हम लोगों को बता रहे हैं कि भाई आपके साथ जो अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहे हैं, उन अन्याय और अत्याचार के खिलाफ आप खड़े हो और आने वाले 2023 के अंदर आप भारतीय जनता पार्टी को वोट दो। भारतीय जनता पार्टी पहले भी आपके दुख तकलीफ दूर करी है और अब भी आपके दुख तकलीफ दूर करेगी। जो भ्रष्टाचार का राज है उसको ख़त्म करेगी और जो आपकी आवश्यकता की चीज़ें हैं, सड़क, पानी, बिजली, स्वास्थ्य और शिक्षा, इन सब चीज़ों पर ध्यान देंगे और हर व्यक्ति के काम करेंगे। ऐसा उनके मन में विश्वास भी जमा रहे हैं ताकि उनका दुख जो रहे कम भी रहे। और अब ये आप भी जानते हैं अभी दस ही महीने रह गए हैं चुनाव के, तो इन दस महीनों के अंदर हम चाहते हैं जनता खड़ी हो जाए कांग्रेस के अत्याचार के खिलाफ, उनके कुशासन के खिलाफ।
जी जी, साथ ही कांग्रेस पार्टी एक भारत जोड़ो यात्रा निकाल रही है, तो उसको लेकर क्या कहेंगे और राजस्थान में क्या उसका कोई प्रभाव पड़ेगा?
देखिए साहब, मेरा कहना है राहुल गांधी जी तो जहाँ जाते हैं वहाँ भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक के रूप में काम करते हैं, तो वो यहाँ से निकल रहे हैं तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को तो ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। बाकी उनकी जो यात्रा है वो प्रायोजित यात्राएँ हैं, उनमें प्रायोजित करके लोगों को लाया जा रहा है और उनको जो भीड़ दिखा के करा जा रहा है कि भाई राहुल गांधी का बहुत अच्छा रहा है। बाकी मैं ये समझती हूँ कि इस यात्रा से कांग्रेस को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि जब भी राहुल गांधी जी बोलते हैं तो बोलते ही साथ उनको सब जनता को, मीडिया को और सब देश को पता चल जाता है कि यहाँ पर कुछ भी जो है व्यवस्था नहीं है, ना वो कुछ कर पाते हैं, ना बोल पाते हैं, ना समय की बात रख पाते हैं। उनका कुछ व्यवस्था मेरे ख्याल से लग नहीं रहा कि राहुल गांधी कोई भी बात कहेंगे तो जनता को प्रभाव कहीं पड़ेगा।
जी, साथ ही बात करें कि सेंटर में भाजपा सरकार है, कहीं ना कहीं उनका ये भी कहना है कि जब वो यात्रा निकाल रहे हैं तो कि जो उनकी किसानों की मांग थी, किसानों को हड़ताल पे बैठना पड़ा और सी एन आर सी को लाए तो कहीं मुस्लिम भी वहाँ हड़ताल पे बैठे, तो इन बातों को लेकर आप क्या कहना चाहिए?
देखिए, मेरा कहना है कि किसानों की बात वो करते हैं, किसानों का, लेकिन मामले को सुलझाया तो है।
हम्म।
जहाँ पर भी आप देखेंगे कि जो बात करते हैं, जैसे मोरबी वाली है गुजरात में, है ना, जब पुल वो गिरा था तब कितनी चर्चा करी थी, मोरबी में सबसे ज़्यादा वोटों से भारतीय जनता पार्टी जीती है। मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि लोग ये जो कांग्रेस और जो विपक्षी लोग हैं, ये लोगों को बरगला के इनसे आंदोलन और वो करवाते हैं जो सब टाइम टाइम फिस हो जाता है। एक तो व्यक्ति अपने मन के दुख से करता है तो वो तो लंबा चलता है, और एक जिसके बहकावे में करता है वो शॉर्ट टाइम होता है और शॉर्ट टाइम होके वो रिजॉल्व हो जाता है। अब किसान जो है वो भी खुश हैं और मेरे ख्याल से जो हमारी केंद्र की नीतियाँ हैं उनसे तो पूरा देश खुश है और उन नीतियों को तो पूरा विश्व के जितने भी बड़े लीडर्स हैं, जितने भी देश हैं, चाहे अमेरिका की बात करो, ब्रिटेन की बात करो, रूस की बात करो, चीन की बात करो, हर व्यक्ति जो है इस बात को कह रहा है कि मोदी जी जैसा शासन, मोदी जी जैसी नीतियाँ अगर हर देश में हो जाएं तो उनका राज बहुत अच्छा आए। ऐसा सब लोग विश्व नेता मान रहे हैं, उनको, उनकी नीतियों को भी कर रहे हैं। और एनआरसी की भी जो है उसमें जो लोगों को लगा था वो बात थी नहीं, लोगों को बहका के उस और लिया गया। मोदी जी जो भी कानून लाएंगे वो जनता के हिसाब का होगा और जो कानून जनता के हिसाब का नहीं होगा तो मोदी जी एक मिनट भी उसमें कोई बड़ा ईगोस्टिक नहीं होते हैं, उस कानून को वापस लेने में भी कोई देरी नहीं करते हैं।
जी। अ, साथ ही बात करें कि विधानसभा चुनाव आने वाला है तो आप किस तरह की तैयारियां कर रही हैं और पूरे स्टेट की बात करें तो आपको क्या लगता है?
जी। देखिए, मेरा कहना है कि पूरे स्टेट में तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी निश्चित रूप से, कि कांग्रेस का जो झगड़ा चल रहा है अशोक गहलोत जी में और सचिन पायलट जी में, और अशोक गहलोत जी जिस निम्न स्तर की बातें सचिन पायलट जी के लिए कहते हैं, निकम्मा, नाकारा, गद्दार, कितनी सारी बातों से उनको नवाजते हैं और फिर दो ही दिन बाद कहते हैं कि भाई अब राहुल गांधी जी ने कह दिया हमारे लिए एसेट है तो एसेट है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि इन तरह की बातों से कुछ नहीं होगा। इन दोनों की झगड़ों की वजह से मुख्यमंत्री कमज़ोर साबित हुआ, कमज़ोरी उसने महसूस करी, उस कमज़ोरी को उसने ताकत बनाने के लिए जितने भी विधायक उसके साथ जुड़े थे सबको उसने इतने ज़्यादा पावर्स दे दिए कि हर एमएलए अपने क्षेत्र का मुख्यमंत्री बन गया। और अपने क्षेत्र का मुख्यमंत्री बनने का मतलब ये है कि उसने पूरे क्षेत्र में लूट खसोट चालू कर दी। कोई भी टीचर है अगर वो रहना चाहता है तो एक लाख दे, ट्रांसफ़र करना चाहता है तो दो लाख दे। टीचर्स हों, डॉक्टर्स हों, आपके जो भी एडमिनिस्ट्रेशन के जितने भी लोग हों, बिना पैसे के किसी को यहाँ नगर विधानसभा में एंट्री नहीं है। और अगर महीने के महीने रिचार्ज नहीं कराया तो उनके जाने में भी कोई देरी नहीं है। ऐसे वक्त में अगर मुख्यमंत्री मजबूत होता और वो अपने विधायकों को सही रहता, गलत को गलत कहता, सही को सही कहता, तो मैं समझती हूँ कि राजस्थान में इस तरह की लूट नहीं होती। पहले भी सरकार थी इनकी, 2008 में भी कांग्रेस की सरकार थी, अशोक गहलोत ही मुख्यमंत्री थे, लेकिन उस समय ऐसा व्यवस्था नहीं बैठाई जैसी कि उन्होंने इस बार भ्रष्टाचार जो है चरम सीमा पे पहुंचा, ऐसा पहले नहीं था जैसा अब है। इसलिए मैं ये समझती हूँ कि मैं मेरे क्षेत्र के लोगों से कहना चाहती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तो वो भय मुक्त रहें, भ्रष्टाचार मुक्त रहेंगे और उनके जीवन के लिए जो आवश्यकताएं हैं, मैंने आपसे पहले भी कहा और अब फिर कह रही हूँ, सड़क, पानी, बिजली, स्वास्थ्य और शिक्षा, इन पांचों चीज़ों के लिए मैं बहुत पहले भी प्रयासरत थी, आगे भी प्रयासरत रहूँगी कि हमारे बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, बच्चे आगे जाएं। एक चीज़ और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहती हूँ कि ये जो साइबर क्राइम की ओर बढ़ रहा है हाँ। मेवात क्षेत्र, ये आप मानिए कि ये जो विधायक हैं यहाँ के, वो लोग अपने हमारे बच्चों को बरगला के उस रास्ते पे जाने दे रहे हैं, उस रास्ते पे जाने दे रहे हैं जहाँ पे क्राइम है, वो गलत काम की उनको शिक्षा दे रहे हैं, जिससे मैं समझती हूँ कि हमारा जो नौजवान है वो एक गलत अलग रास्ते पे गलत पड़ गया। यही बच्चे अगर अपनी जो हुनर है उसको पढ़ाई में दिखाते, आगे शिक्षा में दिखाते, आगे साइंटिस्ट बनते, आईएएस बनते, आपके समाज में बहुत आगे जा सकते थे, लेकिन वो एक गलत रास्ते पे चले गए और ये राजनीति है जो उनको गलत रास्ते पर ले जा रही है, जहाँ पर उनको देर सवेर उनको इस बात का जब भान होगा जब तक उनकी ज़िंदगी ख़राब हो चुकी होगी।
यस, बिल्कुल।
तो मैं हर नौजवान से कहना चाहती हूँ कि आप पढ़िए, लिखिए, नौकरी करिए, बिजनेस करिए, आप में पूरी क्षमताएं हैं। इस साइबर क्राइम की ओर जो आपके नेता आपको ले जाना चाहते हैं उनसे हटके आपको सही रास्ते पे आना चाहिए, ताकि हमारा देश भी आगे बढ़ेगा, हमारे देश का गौरव बढ़ेगा। आज मेवात क्षेत्र को लोग जो है क्राइम के क्षेत्र मानने लग गए। पूरे देश में कोई अगर कहीं कोई क्राइम घटना होती है तो सीधे जामतारा की जगह अब वो नगर और कामा का नाम आने लग गया। तो ये भी हमारे लिए बड़ी शर्म की बात है, हमको इस चीज़ से उठना चाहिए। और ये नगर की राजनीति है जो बच्चों को गलत दिशा में ले जा रही है। निश्चित रूप से अगर हमारी सरकार आएगी तो हम अपने बच्चों को सही दिशा में ले जाएंगे, उनको अच्छा सही दिशा में चलेंगे तो उनका भविष्य भी उज्जवल होगा।
साथ ही दो हज़ार तेईस में जो चुनाव की तैयारियां हैं, किस तरह की आपकी तैयारियां हैं, साथ ही जनता के लिए क्या एक संदेश, एक मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मेरी तैयारी से ज़्यादा तो जनता की तैयारी है।
जी।
मैं जहाँ भी क्षेत्र में जाती हूँ तो सब लोग मुझे ये कहते हैं कि अब के तो बिना प्रचार के जीतेगी, चिंता मत कर। और ऐसा ही नहीं है, मैं मेव समाज में भी जाती हूँ, वहाँ भी सब लोग मुझे इसी बात के कहते हैं कि अब की बार तो लिखा ले।
जी।
तो मेरा कहना तो जनता से यही है कि आप सब लोग तैयार रहो। आपके साथ जो अन्याय हुआ है, जो अत्याचार इन चार वर्षों में हुआ, उसका बहुत दुख है हमें। उन सब अन्याय और अत्याचारों के बदलेंगे और अच्छी एक सुगम नगर बने, एक विका विकसित नगर बने और एक स्वच्छ भी, स्वच्छता भी हो जो भ्रष्टाचार से दूर है। एक ऐसे नगर की कल्पना मैंने की है, उस नगर को हम बनाएंगे और अपने आने वाले चुनाव में आप सब क्षेत्र को एक साथ लेके, सबको साथ लेके चलेंगे।
जी, धन्यवाद। इस कड़ी में हमारे साथ जुड़ी रही अनीता सिंह जी, जो हैं कि पूर्व विधायक हैं, भाजपा नेत्री हैं। साथ ही हम आपको बता दें, उनका कहना है कि जो सातवीं बार गुजरात को हमने जीता है, कमल वहाँ खिला है, उसकी हमने खुशियाँ भी मनाई हैं। और हम आपको बता दें, अब की बार जो परिणाम को देखा जाए 2017 को, तो कहीं ना कहीं इकसठ सीट अब की बार वहाँ आगे हैं। और जब बात करें हिमाचल की, तो कहीं ना कहीं जो बीजेपी है उसको उन्नीस सीटों का अब की बार दो हज़ार सत्रह से और कम देखने को मिला है और कहीं ना कहीं नुकसान भी उनको उठाना पड़ा है। और ये भी कहना है कि जो कांग्रेस पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी की यात्राएं निकल रही है, साथ में कांग्रेस पार्टी जो अपनी भारत जोड़ो यात्रा निकाल रही है, तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को भी जोड़े और राजस्थान में इसका कोई प्रभाव भी देखने को नहीं मिलेगा। और साथ ही जो यात्रा भाजपा निकाल रही है जन आक्रोश यात्रा, उसमें उस जनता के जो समस्याएं हैं, कहना है कि राजस्थान की जो जनता की समस्याएं इन चार सालों में जिनका निपटारा नहीं हुआ है, जो उनको समस्याएं बनी हुई हैं, उनके ऊपर हम लोग यात्रा निकाल रहे हैं। उन समस्याओं को घर घर जाकर, गांव गांव जाकर उनको सुनवाई करें। तो बने रहिए आप हमारे साथ। कैमरा पर्सन इस्माइल मनान जर्नलिस्ट के साथ मैं आपका अपने Ajay koli DTV news से धन्यवाद।
तीन का मशहूर इलेक्ट्रो होम्योपैथी अस्पताल, जहां बिना इंजेक्शन ऑपरेशन के होता है इलाज, जैसे लकवा, गुर्दे या पित्त की पथरी, दमा, सांस, फेफड़ों की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल, दिल की नसों में ब्लॉकेज या सूजन, बच्चेदानी में रसौली या गांठ, सफेद पानी, शुगर, बीपी, थायराइड जैसी बीमारी, जोड़ों का दर्द, डिस्क स्लिप, घुटने व कमर दर्द, पीलिया या पुराना बुनियादी बुखार, बवासीर या सेक्स समस्याएं, नामर्दी धात, शीघ्र पतन, बिना अंग्रेजी दवाओं के इलेक्ट्रो होम्योपैथी से केवल सौ रुपए में इलाज किया जाता है। यहाँ पर life care institute of medical science में सभी डिप्लोमा कोर्स जैसे B E M S, C M S, E D, D M L T, A N M, G N M जैसे नर्सिंग कोर्स कराए जाते हैं।